Hello students, welcome back to my channel. So student, जैसा कि आप सभी लोगों की परीक्षाएं नज़दीक आ गई हैं और मैं लगातार आप लोगों के लिए आपके सभी सब्जेक्ट का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की वीडियो अपलोड कर रही हूं कि आपको किस तरह से अपने exam की तैयारी करनी चाहिए और कौन कौन से क्वेश्चंस ऐसे हैं जो आपके exam में पूछे जाते हैं और पूछे ही जाएंगे। मैं लगातार सभी सब्जेक्ट की अपलोड कर रही हूं और आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूं आपके B A third semester English literature का important question. आज की वीडियो में आपके English literature का ऐसा ऐसा क्वेश्चन बताने वाली हूँ जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है और अगर आपने कुछ भी तैयार नहीं किया है तो ये सभी क्वेश्चन तैयार कर लेंगे तो आपका exam में बहुत अच्छा मार्क्स आएगा। और स्टूडेंट देखिए, जो आपका English literature है थर्ड सेमेस्टर में वो है ब्रिटिश एंड अमेरिकन ड्रामा, यही आपका सब्जेक्ट है। और स्टूडेंट्स देखिए, जितने भी क्वेश्चन मैं आपको बताऊंगी सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और सभी को आप लोग तैयार करके ही अपने exam में जाइएगा। तो देखिए, आपका पहला क्वेश्चन है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन नंबर वन है, what is revenge tragedy. Revenge tragedy क्या है ये आपसे पूछा जाएगा और ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। और देखिए, जो आपकी यूनिट नंबर वन है ड्रामा टाइप, उसमें आपको ट्रेजेडी, आपने उसमें ट्रेजेडी पढ़ा होगा तो वहीं से आपका ये क्वेश्चन बना है कि रिवेंज ट्रेजेडी क्या है। उसके बाद देखिए आपका क्वेश्चन नंबर टू है, write a short note on the comedy of manners. देखिए, आपको नोट लिखने के लिए कहा जाएगा कॉमेडी ऑफ मैनर्स पे, ये क्वेश्चन भी आपका बहुत इंपॉर्टेंट है। और जितने भी क्वेश्चन आज की वीडियो में आपको बताऊंगी सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं आपके। उसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर थ्री है, explain closet drama with example. देखिए क्लोजेट ड्रामा क्या है, देखिए जो आपकी यूनिट नंबर वन है ड्रामा टाइप्स, उसमें एक ड्रामा का टाइप है क्लोजेट ड्रामा, तो ये क्या है आपको ये एक्सप्लेन करना होगा और एग्जाम्पल के साथ करना होगा। उसके बाद देखिए आपका क्वेश्चन नंबर फोर है, mention the main characteristics of expression drama. देखिए एक्सप्रेशन ड्रामा क्या है, उसके मेन कैरेक्टरिस्टिक्स को मतलब आपको एक्सप्लेन करना है, लिखना है। और देखिए ये भी आपके यूनिट नंबर वन का ही क्वेश्चन है। देखिए आपका क्वेश्चन नंबर फाइव है, most important, what is circumlocution. देखिए सर्कमलोक्यूशन जो आपका है ये आपके यूनिट नंबर टू में एलिमेंट ऑफ ड्रामा है वो है आपका, और वहां से ये आपका क्वेश्चन उठाया गया है कि सर्कमलोक्यूशन क्या है। देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स है, what do you understand by malapropism. ये मैलाप्रोपिज्म जो है ये भी आपका एलिमेंट ऑफ ड्रामा है, वहीं से आपका ये क्वेश्चन बना गया है कि आप मैलाप्रोपिज्म से क्या समझते हैं, और ये भी क्वेश्चन आपका इंपॉर्टेंट है। इस तरह के क्वेश्चन आपके वेरी शॉर्ट में आपसे पूछे जा सकते हैं।
उसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर सेवन है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, point out the difference between prologue and epilogue. देखिए प्रोलॉग और एपिलॉग ये क्या है, ये लिटरेरी टर्म्स हैं, ड्रामा के लिटरेरी टर्म्स हैं प्रोलॉग और एपिलॉग। तो इन दोनों के बीच में क्या डिफरेंस है, क्या अंतर है, ये आप लोगों को बताना होगा और ये क्वेश्चन आपका बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। देखिए आपका क्वेश्चन नंबर एट है, what do you understand by hubris. देखिए जो ह्यूब्रिस है वो भी एक ड्रामा का लिटरेरी टर्म्स है, तो आपको ये भी बताना होगा कि ह्यूब्रिस क्या है। और देखिए ये सब इस टाइप के क्वेश्चन आपसे आपके वेरी शॉर्ट में पूछे जाएंगे और इसका आंसर आपको फिफ्टी वर्ड्स में देना होगा। उसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर नाइन है, एक्सप्लेन सेटिंग इन शॉर्ट। ये जो सेटिंग है ये भी क्या है, ये भी ड्रामा का लिटरेरी टर्म्स ही है। तो देखिए जो ड्रामा के लिटरेरी टर्म्स है ये यूनिट आपकी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, तो इसलिए आप लोग इसको बहुत अच्छे से तैयार कर लीजिएगा। उसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर टेन है आपका, और जो कि ये आपका क्वेश्चन आपके एग्जाम की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए क्वेश्चन है आपका, what are the three unities of drama. क्या थ्री यूनिटीज ऑफ ड्रामा आपको बताना होगा क्या है। उसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर इलेवन है, attempt a character sketch of Raina in Arms and the Man. Character sketch आपको बताना है रैना का किसमें, किस ड्रामा में, Arms and Arms and the Man में। उसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, discuss the circumstances which lead to suicide of Duke Keller in All My Sons. देखिए स्टूडेंट्स ये क्वेश्चन भी आपका क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट है और ये ऊपर वाला क्वेश्चन भी बहुत इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, discuss the character of Troy Maxson in August Wilson's Fences. ये क्वेश्चन भी क्या है, इंपॉर्टेंट है। देखिए आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, what does the little of August Wilson's Fences stand for. ये क्वेश्चन क्या है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आप लोग जरूर तैयार करके जाइएगा। देखिए क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, how are the past and present intertwined in a street car named Desire. ये क्वेश्चन क्या है, ये भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है और मैं स्टूडेंट्स आपको स्टार्ट में ही बता चुकी हूँ, जितने क्वेश्चन बता रही हूँ सभी इंपॉर्टेंट ही बता रही हूँ। ये सब क्वेश्चन आप लोग अपने एग्जाम में तैयार करके जरूर जाइएगा। अगला क्वेश्चन है, consider the character of Macbeth as a tragic hero. ये क्वेश्चन भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम की दृष्टि से। उसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, critically examine Shaw's treatment of love and war in Arms and the Man. आप लोग इसको भी देख लीजिएगा। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है, discuss the conflicts between self interest and social responsibility in the play All My Sons.
उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है, write a note on the theme of the play Fences by August Wilson. ये क्वेश्चन आपका बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट, आप लोग इसको तैयार करके जरूर जाइएगा। सो स्टूडेंट आपको मैंने आज पूरे उन्नीस क्वेश्चंस बताए हैं जो कि आपके एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आप ये उन्नीस क्वेश्चन तैयार करके जरूर जाइएगा। इसमें से आपको बहुत सारे क्वेश्चन अपने लॉन्ग में, शॉर्ट में, वेरी शॉर्ट में देखने को मिल ही जाएंगे। तो I hope video पसंद आया होगा। पसंद आया तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। तो अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ।